नमस्कार देश के नमबर वान हिंदी न्यूज शानल का नमबर वन शो साजुश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ बोरे का ठाको साजुश में सबसे पहले बार उसे किस साल की माया रेगेव की जिसने हमास जैसे संगठन को जुकने पर मजबूर कर दिया पचास दिनों तक हमास की कैद में रही माया रेगेव अब अज़ाद है और कैद से बाहर आने के बाद माया रेगेव ने हमास के बारे में ऐसी बाते बताई है जिसे सुनकर नेतन याहू भी हैरान है 21 साल की बंधक माया रेगेव का वीडियो माया ने हमास के बारे में क्या बताया हमास ने माया के साथ कैसा सलूप किया माया के साथ साथ अक्टूबर के उस सुबह क्या हुआ था माया को हमास ने कैसे किया था अकपा 21 साल की मासा रेगेव से जोड़ी हर बारीक से बारीक डीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि कैमरे पर माया ने हमास के बारे में जो कुछ बताया है उससे हमास के लड़ाकों के एक और बक्ष का बता चलता है आपको आगे इस्रेयल बंधक संकट से जोड़ी लेटिस्क रेपोर्ट भी दिखाएंगे लेकिन इन से पहले माया रेगेव की रोंग के खड़ी कर देने वाली कहान माया रेगेव सही सलामत थी जब म्यूजिक फेस्टिबल में थी लेकिन आप लौटी हैं तो बैसाखी के सहारे बंधकों को वापिस ला रही वैन में बैठने से पहले माया रेगेव का ये वीडियो देखिए जो हमास की उन सारे काईदों की धज्यां उड़ाता है जिसमें कहा गया है कि बंधक बिलकुल सुरक्षत लौटेंगे माया रेगेव पचास दिनों तक मौद की सुरंग में रही पचास दिनों तक हर पल मौद सामने नाचती रही पचास दिनों तक तड़पती रही फैमली से मिलने के वास्ते पचास दिनों तक बैते रहे माया रेगेव की आँखों से अनवरता सु और फिर आए इस्रेली गर्ल माया रेगेव के लाइट में वो सुबर जब वो आजाद हो गए अंधेरे, बंद कमरे और हर सांस पर लगे पहरे से आसाथ अपने देश इस्रेल में माया रेगेव के परिवार की लाखों दुआएं कबूल हुए अपनी बेटी के लिए तडपती मा की कलेजी की प्यास पुझे माया रेगेव को हमास ने 50 दिनों बाद रिलीज कर दिया माया और माया के 18 साल के भाई इताई को हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को नोवा म्यूजिक फेस्टिबल से अखबा किया दिया उस वक्ट फेस्टिबल के बीच खुद को बचाने की कोशिश में भाग गही माया ने अपने पिता इतान रेगेव को फोन भी किया था उनके पिता ने बेटी की वो कॉल रेकॉर्ड कर ले थी वो लगा था उससे अपनी लोकेशन भेजने को कह रहे थे लेकिन इतने में फोन कट गया इसके बाद माया के पिता लगातार घाजा की सीमा के पास मौजूद अस्पतालों में अपने दोनों बच्चों को खोज दे रहे उन्हें कोई सुराग नहीं मिला कुश देर बार इलान को सोशल मीडिया पर एक वीडियो मिला इसमें एक ट्रक के पीछे हमास लड़ाकों ने उनके बेटे इताई को बांध रखा था फोन कॉल के वक्त माया लगातार कह रही थी वो लोग मुझे मार रहे हैं उन्होंने मुझे गोली मारी है हम मर जाएंगे मैं कार में छिपे हुई हूँ हमास ने 7 अक्टूबर को इस्रेयल के लोगों को जब बंधक बनाया तो ना उनकी उम्र देखी ना मर्द औरत देखा जो भी बकडा गया उसे अपनी वैन में ठूस कर चलते बने जिसे जी चाहा मारा पीचा और एक लड़की की बोड़ी तो पूरे घाजा में निर्वस्त्र करके घुमाया माया रेगेओ के पैर जखमी है माया के साथ जो बारख और बंधक इस्रेयली कड़ से रहा हुए हैं इन में से तीन बच्चों के उम्र दस साल से भी कम है इस्रेयल हमास के बीट जो समझोता हुआ है उसके मताबिक ये सीज फायर सिर्फ चार दिनों के लिए ही रहेगा सोबस साथ बजे से शाम चार बजे के बीच बंधकों को छोड़ा जाएगा हर देन तेरा बंधक रिहा किया जाएंगे इस्रेयल ने एक बयान जारी कर बताया कि इसके बाद अतिरिक्ट दस बंधकों के रिहाई पर सीज फायर एक दिन और बढ़ जाएगा मतलब पाँच दिनों में कुल साथ बंधक चोड़ने का सोदा हुआ है इसके बाद भी हमास की कैद में 180 बंधक बचे रहेंगे हमास ने नुवा म्योजिक फेस्टिवल से उठा लिया था इसमें कई देशों के नागरिक भी शामिल है हमास अब जथा बना कर इन बंधकों के रिहाई कर रहा है और पदले में इस्रेयल भी फिलिस्तीनी कैदियों को रिहा कर रहा है सौदा बहुत सीधा सा दिख रहा है लेकिन असल में है नहीं गाजा में गोली बारूद बंधी से शांती दिख रही है लेकिन ये तूफान से पहले की शांती है क्योंकि इस्रेयल ने दो टूक कहा है ये इसलिए क्योंकि 12,000 फिलिस्तीनियों की मौत की बावजूद इस्रेयल का पूरे उत्तरी घाजा पर कपज़ा अब तक बाकी है दूसरा कारण घाजा के दक्षन में खान योनिश शहर पर भी कपज़ा बाकी है तीसरा कारण हमास के अंते मातंकी के जिन्दा रहने तक युद्ध जारी रहेगा क्योंकि हमास किसी भी वक्त पलतवार कर सकता है मैसेज लाउट एंड क्लियर है कि संधर्ष विराम के बाद भी इस्रेयल नहीं रुकेगा इस्रेयल इस बीच खुद पर कंट्रोल कर किनारे खड़ा रहेगा कि कब इन बंदकों को भी छुडाया जाए और कब घाजा का उपरीशन खत्म किया जाए यही वज़े है कि इस्रेयल डेवन फोर्स यानि आईडियफ इस सुवक्त घाजा में मौजूद है टैंकों की पहरेधारी घाजा से हटाई नहीं गई है क्योंकि जमीनी हकीकत यह है कि ना तो हमास को इस्रेयल पर पूरा भरुसा है कि सारे बंदकों को सुरक्षित रहा करेगा ना हमास को भरुसा है कि इस्रेयल सीज फायर का उलंगन नहीं करेगा यानि दोनों सीजफायर में तब तक बंधे हैं जब तक उनकी मांग पूरी होती रहेगी इसरेल का ताजा बयान है कि सीजफायर के बाद गाजा से लेकर कतर तर हमास के एक ही कातंकी को चुन-चुन कर मारा जाएगा हमास इसरेल के इस ऐलाम को सुन चुका है और हमास भी ये जदा चुका है कि उससे भी जब मौका मिलेगा वो इसरेल पर 7 अक्टूबर जैसा गूर हमला करेगा जाहिर है दुश्पनी के बीद सिर्फ सीज़ वा रहा है और हो भी बिना भरूसे वाला जानकारों का मानना है कि हमास युद्विराम के तहद खुद को संगठित कर रहा है हमास के टॉप लीडर खुद के लिए बेहद मैफूज जगा की तलाश कर रहे है इसरेल की हमास के खात्मे के साथ लेबनन के हिजबुला और यमन के हूथी वे द्रोहियों को भी नस्तो नाबूद करने की प्लानिंग है लिहाज़ा इसरेल कोशिच में है कि जितनी जल्दी हो सके बंधकों को छोड़ा लिया जाए इसरेली विशेशक्यों का अनुमान है कि जब बंधकों की अदला बदली का काम पूरा हो जाएगा तो घाजा शेहर पर मियंत्रं की लड़ाई हफते भर से दस दिनों तक और चलेगी पश्यमी मीडिया में रिपोर्ट शप रही है कि हो सकता है कि सीरिस फायर के बाद इसरेल का ध्यान घाजा पर्टी के दक्षण इलाके की दरफ होगा इसरेल का मानना है कि याया सिनवार और मुहम्मद दाईव जैसे हमाज के सीनियर नेता हजारों लड़ाकों के साथ घाजा पर्टी के दक्षण में कहीं है शायद उनके साथ बड़ी संख्या में इस्रेली बंधक भी मौजूद हूँ गाजा पट्टी के लगभग 22 लाख लोगों का एक बहुत बड़ा हिस्सा दक्षन की ओर चला गया है दक्षन के लाके में लोग अटे पड़े हैं उनमें बहुत से लोग डरे सहमे और बेगर है ऐसा लगता है कि वहाँ एक बहुत बड़ी मानवियत राजदी अपने होने का इंतजार कर रही है अल मबासी के रेतीले मैदानों के बीच टेंटों में ठूसे सैकणों फिलिस्तीनियों का मंसर दुनिया को इस मानविय संकट की और निगाहें दोड़ाने के लिए मजबूर कर सकता है साथ अक्टूबर के हमले के बाद गाज़ा पट्टी से लगभग सत्रा लाट लोग विस्था पित हो चुके हैं इन में से ज्यादा तर लोगों ने गाज़ा पट्टी के दक्षने इलाके में पहले से भीड भाड़ वाले शिवरें में पनाह ले रखी है युद्विराम की तारीख खत्म होते ही इन लोगों के सिर पर इस्रेल की बंदू के तान दी जाएंगी इस्रेली सेना के प्रवक्ता लेफटिनन्ट करनल रिचर्ड हैच को सुनिये ये मुश्किल हो सकता है लेकिन वो लोग जीवित रहेंगे इस्रेल के लिए ये सैन में जरूरत बन गया है जिस तरह घाज़ा शहर के नीचे हमास का नेटवर्क है ठीक वैसे ही खान योनस और रफा में भी हमास के लड़ा के फैले हुए है और वहाँ उन्होंने अपना इंट्रास्ट्रक्चर बनाया है इस्रेल इस बार हमास से सदा सदा के लिए निप्टारा चाहता है और हमास के खिलाफ इस्रेल को नेस्तो नाबूद करने के अब तक के बीच आता रहा है बंधक संकर्ट बंधकों में कई विदेशी होने की वज़से और खुद इस्रेल में विरोध प्रदर्चन होने से नितन्याहू ने हमास से युद्ध विराम तो कर लिया लेकिन युद्ध तो तभी खत्म होगा जब हमास को मिट्टी में मिला दिया जाए इंतजार कीजे सीसफायर को बीच जाने का और इस्रेल के हमास के खिलाफ पिरसे जोरदार हमले का क्योंकि ये रुकने वाला नहीं है